अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं मॉड्यूल नंबर 171 का एक इंटरेस्टिंग टॉपिक जो है कि मैथ की एक्टिविटीज़ के बारे में, कि हमारे पास Literature में ऐसी कौन सी चीज़ें मौजूद हैं जिनके ऊपर हम मैथ की एक्टिविटीज़ बना सकते हैं, कहानियाँ भी सुना सकते हैं, नज़में भी सुना सकते हैं और साथ साथ हम मैथ के कॉन्सेप्ट भी समझा सकते हैं। हमारे पास जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ आती है जब हम Literature लेके चल रहे होते हैं तो हम उसके थ्रू बहुत सी एक्टिविटीज़ होती हैं जो हम बच्चों को आ, उनके लिए बनाते हैं और बच्चे उन एक्टिविटीज़ को करते हैं। उन एक्टिविटीज़ में हम मैथ के मल्टीपल कॉन्सेप्ट जो हैं उनके एज वाइज या करिकुलम के मुताबिक उन एक्टिविटीज़ के अंदर इन्फ्यूज़ करते हैं और इस तरीके से बच्चों की एंजाइटी कम हो जाती है। वो साथ साथ मैथ भी कर रहे होते हैं और Literature को भी इंजॉय कर रहे होते हैं और एक गेम भी चल रही होती है एक्टिविटी में और उनकी डिस्कशन भी चल रही होती है। आप एक कहानी लेकर आते हैं, ऑफ कोर्स कहानी को सुनना, कहानी को पढ़ना, it is more relaxing than actually doing a math activity for most of the kids, अगर हम सबकी बात नहीं करते तो। अब जब हम एक कहानी को रीड अलाउड करते हैं, आराम से पढ़ते हैं, इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ते हैं, चाहे वो कहानी स्पेसिफिकली Math Activities के लिए क्यों ना हो, आप बच्चे उसको बड़े गौर से सुनते हैं और उसमें इंगेज होते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि कैरेक्टर्स क्या कर रहे हैं और किस किस्म की प्रॉब्लम्स जो हैं वो फेस कर रहे हैं और उससे वो कैसे इनकाउंटर करेंगे। तो ये उनके सामने एक जनरल प्रॉब्लम बन के आ जाता है। आ, उसके अलावा जब हम एक्टिविटीज़ करवा रहे होते हैं Literature को साथ लेके, बच्चों की कहानियों को, नज़मों को साथ लेके, गेम्स को साथ लेके, तो उसके अंदर इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि ना सिर्फ हमारे पास फ़ोटोग्राफ्स होती हैं, आ, हमारे पास मल्टीपल किस्म के गैजेट्स होते हैं, मल्टीपल किस्म के और एवी एड्स होते हैं जिनके थ्रू बच्चे जो हैं वो बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं और एक प्लेफुल मेथड के थ्रू अब वो कहानी भी पढ़ते हैं, कहानी में कैरेक्टर की प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करते हैं, उन गैजेट और तस्वीरों को देखते हुए मैथ की प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करना सीख जाते हैं। आ, हमारे पास क्लासरूम में अगर तो बहुत छोटे बच्चे होते हैं तो उन बच्चों के साथ हमें ना सिर्फ फ़ोटोग्राफ्स देनी पड़ती हैं बल्कि उनको हेल्प आउट भी करना पड़ता है और उनको कुछ ना कुछ हमें सपोर्टिंग मटेरियल्स के फोल्डिंग मटेरियल भी देना पड़ता है ताकि वो एक्टिविटीज़ जो हैं वो सही तरीके से कर लें। बड़े बच्चे जो होते हैं, जो ग्रेड वन या टू में आ चुके होते हैं, उनके लिए आसानी होती है। आसानी ये होती है कि वो खुद इंस्ट्रक्शंस को पढ़ के बहुत आराम से आपने जो उन्हें एक्टिविटीज़ दी हैं कहानी से मुतल्लिक, वो उन एक्टिविटीज़ को कर भी लेते हैं, बार बार रीड आउट भी कर लेते हैं। आज हम एक कहानी का जिक्र करने जा रहे हैं जिसका नाम है the grandfather's tank story. It is one of the most famous story, तकरीबन हर किसी ने पढ़ी हुई है, नहीं भी पढ़ी हुई तो हम टैंग्राम्स के बारे में तो जानते ही हैं जो हमने बचपन में खेले होंगे।
अब इस कहानी में एक शख्स एक जर्नी पे जाता है और मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ों से मुलाकात करता है और वो चीज़ें किस फॉर्म में हैं, वो एक्चुअली ज्योमेट्रिकल फॉर्म्स में कैसे कन्वर्ट होती हैं, कैसे हैं, इसके बारे में ये कहानी है। अब हमारे पास टैंग्रम में पज़ल्स मौजूद होते हैं। पज़ल्स हमारे पास क्या हैं, सेवन पज़ल्स के पीसेस हैं जिसके अंदर हमारे पास दो लार्ज राइट ट्रायंगल्स हैं, दो स्मॉल राइट ट्रायंगल्स हैं, एक मीडियम साइज ट्रायंगल है, एक पैरेललोग्राम है और एक स्क्वायर है। अब इसके थ्रू आप क्या बना सकते हैं, इसके थ्रू आप हर किस्म की ज्योमेट्रिकल शेप बना सकते हैं, इसके थ्रू आप मल्टीपल किस्म के डिज़ाइन बना सकते हैं, पैटर्न्स बना सकते हैं, आप मल्टीपल किस्म के फिगर्स बना सकते हैं। तो it is such a fun game कि ये हैं तो तमाम ज्योमेट्रिकल शेप्स, लेकिन इन शेप्स को इस्तेमाल करते हुए हम variety of design, variety of concept, variety of angles के बारे में देखते हैं और ये देखते हैं कि हम अगर इनको हिलाते हैं और चेंज करते हैं और किस पीस को किसके साथ मिलाते हैं तो क्या चीज़ बन जाती है। जब हमारे पास टैंग्रम की स्टोरीज़ आती है तो मोस्टली हमारे पास वो शेप बनी हुई सामने आती हैं और हमें टैंग्रम की पीसेस से आ, उसी शेप या उस फिगर या उस डिज़ाइन को बनाना होता है, जो कि इटसेल्फ एक बहुत इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है। ये लगता है कि ये आर्ट एक्टिविटी है, लेकिन जब हम उसके अंदर सोच रहे होते हैं कि हमने किस तरह किन एंगल्स को मिलाना है तो वो एक्चुअली हमारी ज्योमेट्रिकल थिंकिंग डेवलप हो रही होती है। और इस किस्म के पजल्स के थ्रू हम मज़ेदार किस्म की एक्टिविटीज़ बच्चों को करा रहे होते हैं। फंडामेंटल स्किल्स जो बच्चों के अंदर पैदा होते हैं उसको हम कहते हैं स्पेशल रिलेशनशिप, जिसके अंदर बच्चे ये देखते हैं, अपने अंदर ये सोच रहे होते हैं कॉग्निटिवली या इंटेलेक्चुअली सोच रहे होते हैं अपनी इमेजिनेशन के अंदर कि अगर ये पीस मैं यहाँ जोड़ूँगा तो किस किस्म की शेप बनेगी या जो डिज़ायर शेप मुझे दी गई है क्या वो बन सकती है। तो बुनियादी तौर पे वो स्पेस के बारे में सोच रहे होते हैं कि मुख्तलिफ़ एंगल्स और मुख्तलिफ ज्योमेट्रिकल पीसेस जब ज्वाइन होते हैं तो किस किस्म का स्पेस उनको रिक्वायर्ड होता है, कैसे स्पेस के अंदर आ, उनको फिक्स किया जा सकता है, किन एंगल से फिक्स किया जा सकता है। It is actually a part of a geometrical thinking और टैंग्रम्स के थ्रू ये थिंकिंग डेवलप करवाई जा सकती है। मज़े के असाइनमेंट्स देके, मज़े की एक्टिविटीज़ देख के, डिफरेंट चैलेंजिंग शेप्स देख के। और जब हम इनको इंटरनेट पे जाके सर्च आउट करते हैं या बाज़ार से टैंग्रम्स के पजल्स लेकर आते हैं तो उसमें सिंपल से लेके मीडियम, मीडियम से लेके डिफ़िकल्ट लेवल तक की शेप्स मौजूद होती हैं।